दोस्तों, आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि बहुत से लोग कुछ ही टाइम में अमीर बन जाते हैं। कभी कभी तो हमें इस बात का यकीन ही नहीं होता और हम ये सोचने लगते हैं कि ज़रूर कोई इलीगल काम करता होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सब ऐसे काम करके ही अमीर बनते हैं। ऑथर इस बुक में बताते हैं कि दुनिया में 3 टाइप्स के लोग होते हैं, side walker, slow laner and fast laner. Side walker की कोई फाइनेंशियल प्लानिंग्स नहीं होती, ये लोग अपनी सैलरी पर डिपेंडेंट होते हैं और ज़्यादा लॉन्ग टर्म नहीं सोचते, और ये लोग अपने पैसे नए और महंगे कपड़े और नए नए गैजेट्स जैसी फजूल चीज़ों पर ज़ाया करते रहते हैं, जबकि वो इन चीज़ों को अफोर्ड भी नहीं कर पाते और फिर अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन के लिए दूसरों को ब्लेम करते रहते हैं, जैसे कि हमारी गवर्नमेंट ही अच्छी नहीं है या फिर मेरा वक्त ही बुरा चल रहा है, यार मेरी किस्मत ही बुरी है। और इन्हीं चीज़ों से साइड वॉकर कभी बाहर भी नहीं निकलना चाहते और डेस्परेटली वो लोग उम्मीद करते हैं लॉटरी टिकट से कि वो उनकी लाइफ को बदलेगी। ऐसे लोग हार्डवर्क करने के भी आदी नहीं होते, लेकिन सोचिए कि कितनी ज़्यादा लूजर मेंटेलिटी है। इसीलिए इनकी फाइनेंशियल डेस्टिनेशन PPP पर स्टैंड करती है, पिस पुअर पॉवर्टी, जिसका रीज़न है इनकी फाइनेंशियल इंटेलिजेंस। और अनफॉर्चुनेटली ऐसे लोगों की तादाद हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा हो चुकी है। स्लो लेनर्स, बेसिकली इनकी लाइफ होती है एक अच्छे कॉलेज से स्टडी, फिर एक डिसेंट सी जॉब और फिर सेविंग्स करके कहीं इन्वेस्ट करना। फिर फाइनली जब आप 60 या 65 के हो जाते हैं तो आप millionaire बन जाते हैं। लेकिन क्या फ़ायदा तब millionaire बनने का, तब फिर शायद हम ऐसे चलें या फिर ऐसे चलें, और क्या फ़ायदा तब एक अच्छे घर या आपकी फेवरेट कार का। ये बिल्कुल इसी तरह है कि अपने आप को 40 साल तक के लिए बेच देना फ्यूचर की सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए, जो कि इस एज में जाकर अनकम्फर्ट और इनसिक्योरिटी में बदल जाती है। इसके बाद आता है fast laner. Basically fast lane का मेन आइडिया ये है कि जितनी आप दुनिया को वैल्यू दोगे उतने ही आप अमीर तरीन होते जाओगे। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि आप हाथ में बहुत सारे पैसे लेकर निकल जाएं और हर आने जाने वाले को देते रहें। इसका मतलब ये है कि लोगों को इतनी अच्छी सर्विस प्रोवाइड करें कि लोग आपको खुद पैसे दें। फास्ट लेनर बनने के लिए आपको लाइफ में 4 क्विक चेंजेस करने होंगे। Quick change number 1, dump hope as financial plan. अपनी जॉब और स्टॉक मार्केट से ये उम्मीद करना छोड़ दो कि एक दिन वो आपको बहुत ज़्यादा अमीर बना देगी, क्योंकि जब आपकी एज 60+ हो जाएगी तो वो पैसे भी आपके किसी काम के नहीं रहेंगे। Quick change number 2, make time your ally. अपने टाइम का सही इस्तेमाल करना सीखो। इसको थोड़े से पैसे कमाने के लिए वेस्ट मत करो, क्योंकि इन थोड़े से पैसों से आप वक्ती तौर पर सेटिस्फाई तो हो जाओगे लेकिन अमीर नहीं बन पाओगे। इस पॉइंट में एमजे हमें ये कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाते हैं, टेंजिबल वैल्यू क्रिएशन, यानी कि ऐसा काम करो जिससे आपकी एब्सेंस में भी आपका बैंक बैलेंस बढ़ता रहे, जैसे कि कोई वेबसाइट बनाना, एक किताब लिखना या कोई म्यूजिक एल्बम वगैरह वगैरह। बेसिकली जब आप एक दफ़ा ऐसी चीज़ों पर काम कर लोगे तो बाद में ये आपके लिए लगातार काम करती रहेंगी, आपकी एब्सेंस में भी।
Quick change number 3, quit chasing money, start chasing needs. जो बिजनेस सिर्फ अपने बेनिफिट्स के बारे में सोचते हैं वो कभी भी कामयाब नहीं होते। लोगों की नीड्स को पूरा करने के बारे में सोचो, क्योंकि लोगों को आपके ड्रीम हाउस और ड्रीम कार से कोई फर्क नहीं पड़ता। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप मुझसे कोई भी चीज़ बाय करके जाते हो और आपको बाद में पता लगता है कि मैंने आपके साथ चीट किया है, तो क्या कभी आप दोबारा मेरे पास आओगे? बिल्कुल नहीं। इसीलिए अपने आप से पूछो कि आप लोगों की लाइफ कैसे इंप्रूव कर सकते हो, ना कि सिर्फ अपने ही फायदे के बारे में सोचते रहो। Quick change number 4, escape the ceiling and reinforce the floor. Imagine करें कि आप अपने बिजनेस प्लेस की छत को इजीली टच कर सकते हैं, तो इसका मतलब आप बड़ी प्रॉब्लम में हो, क्योंकि आप जंप करोगे तो आपको चोट लग सकती है। इसलिए आपके बिजनेस में स्केलेबिलिटी होनी चाहिए। जितनी छत नीचे होगी उतनी हद तक आप रेवेन्यू जनरेट कर सकेंगे। और रीइंफोर्स the floor का मतलब है कि वो बुनियादें कितनी सॉलिड हैं जिस पर आपका बिजनेस स्टैंड करता है। आपके कंपटीटर आपके बिजनेस को कभी भी बर्बाद कर सकते हैं, इसीलिए पहले से बैकअप प्लान रखो। तो दोस्तों, ये बातें मैंने आपको the millionaire fastlane by MJ DeMarco से बताई हैं। दोस्तों, इस बुक में और भी कई अच्छी बातें बताई गई हैं। अगर आप ये बुक खरीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर खरीद सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप ऐसी और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करें और इसके साथ बने बेल के आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उन्हें भी ये नई बातें सीखने को मिलती रहें। तब तक के लिए टेक केयर।